नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम ग्रह सितारे और हम में। मैं हूं आपके साथ सिमरन मिश्रा और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्योतिषाचार्य करतार सिंह लुथरा जी। गुरुजी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। इस कार्यक्रम में हम आपको बताएंगे कैसा बीतेगा आपका आज का दिन और जानेंगे आज क्या रहेगा खास। तो चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरुजी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। सबसे पहले बात कर लेंगे हम आज के पंचांग के बारे में, जानेंगे आज का दिन कैसा रहेगा, किस मुहूर्त में निकलना हमारे लिए शुभ है और किस दिशा में हमें निकलना चाहिए। तो गुरुजी, सबसे पहले आज के पंचांग के बारे में बताइए।
जी, आज 26 मई 2023 दिन शुक्रवार है। ज्येष्ठ मास चल रही है, पक्ष है, शुक्ल पक्ष की आज सप्तमी तिथि है। आश्लेषा नक्षत्र है, रात्रि 8:48 तक, उसके उपरांत मघा नक्षत्र लग जाएगा। सूर्य आज वृषभ राशि में है और चंद्रमा आज कर्क राशि में है, रात्रि 8:48 तक, उसके उपरांत सिंह राशि लग जाएगा। आज का मुहूर्त है अभिजीत मुहूर्त, सुबह 11:34 से 12:27 तक। चौघड़िया इस प्रकार से है। चर का चौघड़िया 5:23 से 7:03 तक है। लाभ का चौघड़िया 7:03 से 8:42 तक है। अमृत का चौघड़िया 8:42 से 10:21 तक है। शुभ का चौघड़िया 12:01 से 1:40 तक है और चर का चौघड़िया 4:58 से 6:38 तक है।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी, सबसे पहले बात करेंगे आज के दिन के बारे में, जानेंगे आज का दिन किन मायनों में विशेष है। jyotishshastra में शुक्रवार के दिन को बहुत पवित्र माना गया है। इसे लक्ष्मी जी के दिन के रूप में माना जाता है। आज का दिन लक्ष्मी जी को समर्पित है, तो इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। तो ऐसा क्या करें कि लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमारे ऊपर बना रहे और हमारा घर धन धान्य से भरपूर रहे।
जी देखिए, आज का दिन शुक्रवार है और शुक्र ग्रह के जो अधिष्ठित देवी हैं वो माता महालक्ष्मी हैं। तो माता लक्ष्मी की पूजा करने से शुक्र ग्रह ठीक होते हैं और शुक्र जो है वो अपने जीवन में क्या क्या प्रभाव डालते हैं पहले इस विषय में अपन जान लेते हैं। शुक्र ग्रह जो है अपने जीवन का ऐश्वर्यशाली जीवन जीने में सहायक होता है और ऐश्वर्यशाली जीवन जीने के लिए कुंडली के अंदर में और आपके ऑरा के अंदर में शुक्र की एनर्जी होनी, अच्छी एनर्जी होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि शुक्र की अच्छी एनर्जी होगी तो ये मान के चलिए कुंडली में शुक्र अगर अच्छे स्थान पर बैठा होगा, उसकी एनर्जी आप अच्छे रिसीव कर रहे होंगे तो जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं आएगी, खास करके धन से संबंधित, ऐश्वर्यशाली जीवन से संबंधित, और जो आजकल के दिखावे वाले समय चल रहे हैं उस दिखावा का पूरा पूरा श्रेय जो है शुक्र को ही जाता है। आज के दिन में महालक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए ताकि शुक्र ग्रह ठीक हो सके। इसमें अनेक प्रकार की चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए शुक्र यदि खराब होगा तो वो क्या क्या होगा, क्या क्या कर सकता है और आपके जीवन में उसका कैसा प्रभाव पड़ता है, ये एक बार जानना जरूरी है ताकि लोगों को समझ में आ सके कि उनकी कुंडली में शुक्र अच्छा है या खराब है। बिना jyotish को जाने दिखाए भी अपनी कुंडली आप जान सकते हैं, सिर्फ इन सिम्टम्स के माध्यम से कि आपके जीवन में क्या क्या बीत रहा है। यदि आपके जीवन में भौतिक सभी सुखों के होने के बावजूद यदि आप उसका उपभोग नहीं कर पा रहे हैं तो ये मान के चलिए कि शुक्र ठीक ठाक तो है लेकिन बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, जो कि आपको उसका उपभोग नहीं करने दे रहा है। बहुत सारे लोगों को देखिएगा कि सुख सुविधा के साधन बहुत ही कम मौजूद रहते हैं या नहीं रहते हैं, उनकी अपेक्षाएं बहुत बड़ी रहती हैं और वो अपेक्षा उनकी पूरी नहीं हो पाती है, तो उनको उन सब कारणों से मन दुखी होता है। तो जिनकी भी कुंडली में शुक्र यदि खराब होगा, बहुत ज़्यादा खराब होगा, तो उनको ऐश्वर्यशाली जीवन नसीब नहीं होगा, वो बिल्कुल गरीबी के अंतर्गत रहेंगे, उनकी अपेक्षाएं जो है मन में ही मर जाएंगी, वो उसको पूरा नहीं कर पाएंगे। कहीं ना कहीं बहुत मेहनत करने के बावजूद धन की प्राप्ति नहीं होती है। धन की प्राप्ति नहीं होने से उनको अनेक प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। साथ में ऐसा है कि शुक्र यदि मीडियम पोजीशन में रहता है तो धन आते भी खूब हैं और खर्च भी खूब होते हैं। यदि धन आ भी रहे हैं खूब और खर्च भी हो रहे हैं खूब, लेकिन आप अपने भौतिक सुखों का, ऐश्वर्यशाली जीवन का निर्वहन नहीं कर पा रहे हैं, उसको नहीं जी पा रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि आपका शुक्र जो है मध्यम है आपकी कुंडली के अंदर में, जो कि धन दे तो रहा है लेकिन वो साथ साथ में निकल भी जा रहा है। साथ में बहुत सारी स्थितियां ऐसी बनती हैं कि शुक्र जो है पुरुषों के लिए विशेष रूप से महत्व रखता है, क्योंकि पुरुष जो है शुक्र को जो है स्त्री ग्रह कहा गया, स्त्री यानी पुरुष को एक स्त्री की जरूरत पड़ती है, और जिनकी कुंडली के अंदर में शुक्र यदि खराब होगा उनके पत्नी के सुखों में कमी आ जाएगी। पत्नी के सुखों में कमी का अर्थ ये है कि या तो शादी नहीं होगी, शादी होगी तो पत्नी से अनबन रहेगा, किसी न किसी प्रकार से उससे मतभेद रहेंगे, लड़ाई झगड़े होते रहेंगे, तो ये सब दिक्कतों का सामना उनको करना पड़ सकता है। साथ में शुक्र यदि खराब होगा तो पत्नी जो अपेक्षाएं करती हैं, जो उनको चाहिए, वो उनको अब नहीं दे पाते हैं, जिनके कारण बहुत सारी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है। तो ये सब आपके जीवन में शुक्र इतना प्रभाव डालता है। और साथ में अब आपको बता दें कि शुक्र यदि खराब है तो उसको ठीक करने के लिए अपन क्या क्या कर सकते हैं। शुक्र यदि बहुत ज़्यादा खराब है तो ये आपको करना चाहिए कि शुक्रवार के दिन में एक ही दिन में 100 से अधिक गायों को हरा चारा खिलाना चाहिए। यदि आप शुक्रवार के दिन में एक ही दिन में गायों को हरा चारा खिलाते हैं तो कहीं ना कहीं शुक्र धीरे धीरे आपका ठीक होना शुरू होता है। साथ में आपको जीवन शैली में थोड़ा एक तब्दीली लानी चाहिए।
जैसे कि रोज़ आपको शेविंग करना चाहिए, रोज़ आपको साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए, सफ़ेद कपड़े ज़्यादा से ज़्यादा आप धारण करें, परफ्यूम दियो का इस्तेमाल ज़रूर करें, आपके शरीर से किसी प्रकार की बदबू नहीं आनी चाहिए, अपने आप को ऐसा बना करके रखें। साथ में जिस बिस्तर पर आप सोते हैं, बिस्तर एकदम सही होना चाहिए, उसके चादर वगैरह अप टू डेट होना चाहिए, सफ़ेद चादर पर सोएं, चादरों में सिलवट ना हो, कपड़े जो आप पहने वो बिल्कुल इस्त्री किए हुए कपड़े पहने, बिल्कुल अच्छे से टिप टॉप बन करके यदि आप रहेंगे तो भी शुक्र धीरे धीरे अपने आप ठीक होने लगता है। साथ में शुक्र यदि बहुत ज़्यादा ख़राब है और आपको बहुत सारे दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो आप एक जड़ी आती है सरपोखा, या तो सरपोखा की जड़ी ले लें या कपूर का तेल ले लें, उसको अपने नहाने वाले पानी में थोड़ा सा डाल के आप लगातार 43 दिनों तक स्नान करते हैं तो भी आप देखेंगे धीरे धीरे शुक्र आपका ठीक हो रहा है। दही का प्रयोग आपको ज़्यादा करना चाहिए। दोपहर के टाइम में प्रतिदिन दही आप खाएं। दही यदि आप खाते हैं तो भी शुक्र आपकी एनर्जी में मजबूत होगा। साथ में शुक्र को ठीक करने के लिए आपको सफ़ेद वस्तुओं का थोड़ा दान करना चाहिए। सीमित मात्रा में सफ़ेद वस्तुओं को यदि दान करते हैं तो भी आपके लिए बहुत उत्तम रहता है। साथ में शुक्र को ठीक करने के लिए पत्नी का सम्मान करें, पत्नी को बेइज्जत बार बार ना करें, उनका आदर मान करें और कहीं ना कहीं उनको उनकी कही हुई चीज़ों को पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो देखेंगे जीवन में शुक्र धीरे धीरे ठीक होने लगेगा और जो चीज़ें आपको नहीं मिल पा रही हैं, जो ऐश्वर्यशाली जीवन आप नहीं जी पा रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं आपको सफलता मिलेगी और आप बहुत ही अच्छा जीवन अपना व्यतीत कर सकते हैं। तो ये छोटे छोटे उपाय आप कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन महालक्ष्मी माता का व्रत रख सकते हैं। व्रत के दिन में आप जो है एक टाइम फलाहार भोजन कर सकते हैं, रात के टाइम में खीर खा सकते हैं। ऐसा भी करते हैं तो भी शुक्र बहुत अधिक बलवान होता है। शुक्रवार के दिन महालक्ष्मी के मंदिर में जा करके या घर में लक्ष्मी की मूर्ति को स्थापित करके उपवास रखते हुए यदि लक्ष्मी माता को मीठे जल से अभिषेक कराते हैं, बाद में उनको ऊपर में इत्र से उनको स्नान कराते हैं, तो भी ये मान के चलिए कि शुक्र आपका बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये सब छोटे छोटे उपाय हैं जिसको करने से आपको काफ़ी हद तक सफलता मिलती है। शुक्र के बहुत सारे मंत्र हैं, शुक्र के मंत्रों का जाप आपको करना चाहिए। ये भी आप यदि आप करते हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा सफलता मिलती है।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी आगे बात करेंगे राशियों के बारे में, जानेंगे आज किस राशि का दिन कैसा बीतेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि के बारे में, जानेंगे आज मेष राशि वालों का दिन कैसा रहेगा।
जी, मेष राशि वालों का आज मन में दुविधा बनी रहेगी, लाभ अच्छी रहेगी, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। तो आज मन की दुविधाओं को थोड़ा दूर करें, हो सके तो योगा प्राणायाम करें तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। आज के लिए आपका उपाय है हनुमान जी का सिंदूर ला करके अपने मस्तक पर लगाएं।
वृषभ राशि के जातकों का धन प्राप्ति के अच्छे योग बने हुए हैं। जो शत्रु उनके प्रबल हो रहे थे वो आज के दिन शांत होने की पूरी पूरी संभावना है। थोड़ा जिद को अपना कम करें, यदि जिद कम करते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। आज आपको परफ्यूम लगा करके घर से निकलना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो दिन आपका काफ़ी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। मिथुन राशि के जातकों को धन का अपव्यय हो सकता है, कहीं ना कहीं धन ज़्यादा खर्च हो सकता है। संतान की कुछ चिंता सताती रहेगी, संतान से संबंधित चिंताएं आपके मन में रहेंगी। आज के दिन आपको शिवलिंग के ऊपर में दही चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका दिन और भी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के जातक अपने ऊपर धन खर्च करेंगे, मन थोड़ा विचलित रह सकता है। जो सरकारी कार्य उनके अटके हुए थे वो कार्य आज बनने की पूरी पूरी संभावना है। आज के दिन आपको शिवलिंग के ऊपर में दूध और बेलपत्र चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो दिन आपका काफ़ी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के जातकों को सरकारी कार्यों में सफलता मिलने के पूरे पूरे योग हैं। पिता के साथ थोड़े मतभेद हो सकते हैं, तो इस मतभेद को ना होने दें और कहीं ना कहीं आप ऐसा कोई भी कार्य ना करें कि पिता से कोई विवाद हो जाए। वैवाहिक जीवन में तनाव हो सकता है, तो वैवाहिक जीवन में यानी घर में आज आपको बिल्कुल शांत रूप से रहना है। बहुत ज़्यादा बोलने से आपकी स्थिति थोड़ी गड़बड़ हो सकती है। आज के दिन का उपाय है आपका है कि शिवलिंग के ऊपर थोड़ा शहद चढ़ा दें तो आपका दिन शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के जातकों को मित्रों का सहयोग से लाभ हो सकता है। मित्रों के कोई ना कोई सहयोग से आपको लाभ प्राप्त हो सकता है, तो मित्रों से आज सहायता लेने का प्रयास करें। बिगड़े हुए कार्य आज आपके बन सकते हैं। आज आपको शिवलिंग पर हरे मूंग के दाने चढ़ाने चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो दिन आपका काफ़ी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के जातकों को कर्म क्षेत्र में सफलता मिलेगी। जो वो काम करते हैं उस काम में उनको सफलता मिलने के पूरे पूरे योग हैं। वैवाहिक जीवन में थोड़ा तनाव आ सकता है, तो इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन आपको आवारा कुत्तों को रोटी अवश्य खिलाना चाहिए। रोटी नहीं मिले तो ब्रेड बिस्किट कुछ भी आप खिला सकते हैं, लेकिन आवारा कुत्तों की सेवा जरूर करें। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के जातकों को भाग्य के सहयोग से सभी कार्यों में सफलता मिल सकती है। वैवाहिक जीवन में तनाव हो सकता है, तो आज का दिन आपका भाग्य पूरा आपका साथ दे रहा है। तो आप वैवाहिक जीवन में तनाव की स्थिति से बचना चाहिए। सूर्य को यदि गुड़ डाल के जल देते हैं तो आपका दिन काफ़ी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के जातकों का वैवाहिक जीवन में थोड़ा तनाव कम होगा। जो पहले से तनाव चल रहे थे वो थोड़े कम होने की संभावना है। कहीं ना कहीं प्रेम संबंध हो सकते हैं, तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन आपको शिवलिंग पर हल्दी युक्त जल से अभिषेक करना चाहिए। यानी एक लोटे पानी में जल लेके उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें, उसको शिवलिंग के ऊपर में चढ़ा दें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा।
अब बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के जातकों को पार्टनर से कुछ ना कुछ दिक्कतें हो सकती हैं। यदि पार्टनरशिप में आपका व्यापार करते हैं तो कहीं ना कहीं पार्टनर से आप बच के रहें। स्त्री मित्रों से धोखा मिल सकता है, तो आज के दिन इस चीज़ से भी आपको सावधान रहना चाहिए। आज के दिन आपको शिव मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो दिन आपका काफ़ी शुभ हो जाएगा। अब बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के जातकों का वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा। मित्रों से थोड़ा सावधान रहें। मित्र से जो आपकी अपेक्षाएं हैं वो आज पूरी नहीं होगी, इसके कारण आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो आज के दिन आपको चाहिए कि पीपल की सेवा करें। पीपल की सेवा करते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। अब बात करेंगे अंतिम राशि यानी मीन राशि की। मीन राशि के जातकों का धन का अपव्यय हो सकता है, बेफालतू में धन खर्च हो सकते हैं। सोच समझ कर आज खर्च करना चाहिए। ज़्यादा खर्च करेंगे तो आपको तनाव की स्थिति हो सकती है। अनावश्यक तनाव लेने से भी आपको बचना चाहिए। तो आज के दिन आपको पक्षियों को थोड़ा दाना खिलाएं। यदि पक्षियों को दाना खिलाते हैं तो दिन आपका मिला जुला कर ठीक निकल जाएगा।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी, आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे कुंडली। सबसे पहले हमारे दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। इनका नाम है उपासना। इनका जन्मतिथि है 5 नवंबर 1998 शाम के 4:30 बजे। स्थान है दुर्ग। और इनका प्रश्न है कि प्रेम में हमेशा इनको धोखा मिलता है, प्रेम विवाह करना उचित रहेगा या नहीं? मैं इनके विवाह में घर वाले काफी परेशान हैं, इन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
देखिए, इनकी कुंडली में क्या है कि प्रेम के स्थान में ही अंगारक दोष बना हुआ है और ऊपर से चांडाल दोष की दृष्टि पड़ रही है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि प्रेम से संबंधित जो भी चीज़ें इनकी हैं, जैसे ये बता रही हैं कि बार बार धोखा मिलता है, तो इनके जीवन में चलता रहेगा। कहीं ना कहीं इस चीज़ में उनको अपने जीवन में इस चीज़ की कमी महसूस होगी। साथ में इनका विवाह का प्रश्न है कि प्रेम विवाह करना चाहिए या नहीं। देखिए, कुंडली के हिसाब से इनको प्रेम विवाह तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रेम विवाह यदि करते हैं तो जो प्रेम स्थान का स्वामी यानी सूर्य है वो इनकी कुंडली में नीच का है। प्रेम विवाह का योग तो पूरे हैं इनके, लेकिन यदि प्रेम विवाह करती हैं तो कहीं ना कहीं आपको प्रेमी जो है आपके पति बनने के बाद आपसे बहुत ज़्यादा उनको तकलीफें शुरू हो जाएंगी। आपको उनसे और उनको आपसे, दोनों को ही तकलीफें शुरू हो जाएंगी। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि प्रेम विवाह तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए और आपको घर वालों के पसंद से या अरेंज मैरिज करना चाहिए। अरेंज मैरिज भी यदि आप करती हैं तो आपको काफ़ी सोच समझ करके और काफ़ी कुंडली वगैरह मिला करके इसका निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि वैवाहिक जीवन का संबंध जो है एक बार ही जुड़ता है, बार बार ये नहीं हो सकता है। कुंडली के अंदर में शुक्र भी आपका अस्त है जो कि आपके पति स्थान का स्वामी है, तो कहीं ना कहीं शादी से संबंधित बहुत ज़्यादा दिक्कतें दिख रही हैं कुंडली के अंदर में, तो उनको छोटे छोटे उपाय करने चाहिए। यदि छोटे छोटे उपाय ये करती हैं तो उनको विवाह का योग जो है इनका पूरी तरह से बना हुआ है, जो कि अगले साल फरवरी के अंदर अंदर इनका विवाह अवश्य हो जाएगा। तो इनको छोटे छोटे उपाय के रूप में ऐसा करना चाहिए कि 4 नींबू 48 दिनों तक लगातार किसी धर्म स्थल में रखना चाहिए। अब लेडीज हैं तो लेडीज 48 दिनों तक मंदिर नहीं जा सकती हैं, तो 27-27 दिनों तक 2 माह ये उपाय को कर सकती हैं ये। तो 2 माह तक 27-27 दिनों तक लगातार 4-4 नींबू किसी भी धर्म स्थल में आपको रखने हैं। यदि आप ऐसा करती हैं तो चांडाल दोष में कहीं ना कहीं आपके कमी आ जाएगी और ये कमी आने के बाद जो है बहुत हद तक आपको आपके जीवन में अच्छा प्रभाव डालेगी। साथ में अंगारक दोष बना हुआ है कुंडली के अंदर में, तो इसको ठीक करने के लिए इनको एक तांबे के कलश में या तांबे का कोई भी मटका वगैरह छोटा ले लें, उसमें आधा जौ और आधा सरसों भर दें। आधा जौ और आधा सरसों भर करके उसमें मिट्टी का ही ढक्कन लगा लें और अपने सर से 7 बार उल्टा घुमा के जल प्रवाह कर दें। यदि ये लगातार 8 दिनों तक ऐसा करती हैं, यानी मंगलवार से मंगलवार 8 दिनों तक ऐसा करती हैं, तो काफ़ी हद तक इनके जीवन में तब्दीलियाँ शुरू हो जाएंगी और इनको काफ़ी हद तक सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। और विवाह के योग भी इनके खोलने के लिए इनको गायों की सेवा अवश्य करनी चाहिए और शुक्र से संबंधित जो मैंने उपाय बताए हैं उन उपायों को अवश्य करना चाहिए। शुक्र से संबंधित ये उपाय करती हैं जो मैं शुरू में बता चुका हूँ, तो भी इनके जीवन में काफ़ी बदलाव आएगा। साथ में सूर्य इनकी कुंडली में नीच का है और शनि भी नीच का है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि ये पितृदोष का भी निर्माण करते हैं और राजयोग का भी निर्माण करते हैं। इसको अच्छे तरीके से इसका फल लेने के लिए इनको करना चाहिए कि किसी भी साधु टाइप के दिखने वाले व्यक्ति को, यानी साधु हो, फकीर हो, कोई भी हो, उसको एक लोहे का तवा, चिमटा और सिगड़ी शनिवार के दिन इनको दान कर देना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको सफलता मिलेगी और आपके जीवन में बहुत हद तक बदलाव आ सकता है।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, इनका नाम है डॉली। इनका जन्मतिथि है 14 जुलाई 1990, सुबह के 7:35, स्थान है कोलकाता। इनका प्रश्न है कि ये अपने ननद से बहुत परेशान है, उनका तलाक हो चुका है और अब दूसरा विवाह वो करना नहीं चाहती और बहुत ज़्यादा परेशान करती है इन्हें। ये इनकी ननद इनके साथ ही रहती है और कब तक इन्हें इनकी ननद से छुटकारा मिल पाएगा, ये उपाय जानना चाहती है।
जी देखिए, इनकी कुंडली जो है सिंह लगन की बनती है और मीन राशि की बनती है। तो ऐसी स्थिति इनकी है कि जो इनके ननद से इनको दिक्कतें चल रही हैं, उसका एक बहुत बड़ा कारण है इनका बुध का खराब होना। बुध यदि कुंडली में खराब होता है तो घर की कोई भी स्त्री संतान सुखी नहीं रह पाती है, वो कहीं ना कहीं दिक्कत में रहती है। तो इनको बुध को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो ये मान के चलिए कि इनको कुछ उपाय करने चाहिए। उपाय इनके ऐसे हैं कि कहीं इनको मिट्टी की 100 गोलियां बनानी चाहिए और रोज़ एक गोली को ले जाकर किसी मंदिर में रखें। यदि ये ऐसा करती हैं तो इनको इनकी ननद जो है शादी विवाह के लिए तैयार हो सकती है और वो शादी करके अपने जीवन में सुखी भी हो सकती है। इनकी कुंडली में बेसिक कुछ परेशानियां हैं जिसके कारण इनको दिक्कत है। इनकी कुंडली में एक योग बन रहा है जिसको अपन बोलते हैं अनजाना भय बना रहना। मन में एक अनजाना सा भय इनको बना हुआ है कि आगे जाके क्या होगा, ये कितनी जाके परेशान करेंगी, आगे इनका विवाह होगा कि नहीं। बहुत ज़्यादा इनके जीवन में मतलब सोच में इनके उथल पुथल रहता है, जिसके कारण इनको ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो ये छोटे से उपाय मैं बताया हूँ इनको करने के लिए इनको बोलिए। और साथ में इनको जो इनकी ननद है, यदि इनकी थोड़ी सी भी बात सुनेंगी तो उनको बोलिए कि कहीं ना कहीं वो अपने स्नान करने वाले जल में थोड़ा हल्दी डाल के स्नान करें। हल्दी का पाउडर डाल के यदि स्नान करती हैं तो उनके भी शादी के योग कहीं ना कहीं खुल जाएंगे और वो शादी के लिए तैयार भी हो जाएंगी। ये छोटे छोटे उपाय यदि ये करती हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अभी इनकी महादशा चल रही है केतु की, केतु के अंदर में बुध के अंदर दशा चल रही है जो कि इनको 7 फरवरी 2024 तक चलेगा। तो 7 फरवरी 2024 तक तो ये मान के चलिए कि इनको ये परेशानी झेलनी पड़ेगी, यानी कि लगभग एक साल का समय और रह गया, 1 साल 2 महीना। ये परेशानी इनको एक सवा साल तक रहेगी। उसके बाद देखिएगा कहीं ना कहीं इनकी कुंडली में जो योग बन रहे हैं तो उनको जो ननद से संबंधित दिक्कतें आ रही हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। तो ये इनको मान के चलना चाहिए कि मानसिक रूप से तैयार रहना चाहिए, कभी 1-1.25 साल इनको इस चीज़ को झेलना पड़ेगा।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी, अगले दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इनका नाम है अभिनव। इनका जन्मतिथि है 23 जून 1969 और शाम के 4:30 बजे, स्थान है बलरामपुर। इनका प्रश्न है कि राजनीति में इनके योग कैसे हैं, राजनीति में उच्च पद पर ये उच्च पद प्राप्त कर पाएंगे या नहीं, और उचित सलाह दे, मार्गदर्शन करें, इनका उपाय बताइए।
जी, इनकी कुंडली है ये आप मान के चलिए कि वृश्चिक लग्न की और साथ में इनका कन्या राशि है, वृश्चिक लग्न और कन्या राशि। तो इनकी कुंडली के अंदर में जो ये राजनीति से संबंधित कार्य करते हैं, राजनीति से संबंधित कार्य तो इनको फलित होगा, लेकिन उसमें सफलता मिलने के पूरे पूरे योग नहीं है इनकी कुंडली के अंदर में। कहीं ना कहीं सफलता मिलने में दिक्कत जाएगी इनको। उच्च पद की जहाँ तक इनका है कि उच्च पद मिलेगा या नहीं, तो अभी इनका समय 16 2016 दिसंबर 2023 तक, ये मान के चलिए कि शनि में बुध चल रहा है, तो ये समय अभी इनका है जो कि 6-7 महीने इनके बचे हैं। इन 6-7 महीने में यदि ये प्रयास करते हैं तो उनको उच्च पद प्राप्ति होने के पूरे पूरे योग हैं। लेकिन इसमें काफ़ी संघर्ष इनको करना पड़ेगा, बहुत सारे उपाय करने पड़ेंगे, तो इनको थोड़ा सा उपाय वगैरह अवश्य करना चाहिए। इनकी कुंडली में शनि की महादशा चल रही है और शनि छठे घर में जाके नीच का हो गया है, तो नीच का छठे घर में जाके होने के कारण ये विपरीत राजयोग तो बना रहा है, कहीं ना कहीं उल्टा सीधा करके इनको सफलता तो देगा, लेकिन इनको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। लगन में इनका मंगल वक्री बैठा हुआ है, जो कि मेहनत करने में काफ़ी आगे तक तो जाते हैं, लेकिन उसको अंतिम छोर तक नहीं पहुंचा पाते हैं, यानी कि इनका हिम्मत जो है आधे रास्ते में टूट जाता है, जिनकी वजह से इनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। यानी मेहनत कर रहे हैं किसी भी कार्य में, यदि वो बनने में थोड़ा विलम्ब हुआ तो इनका स्वभाव ऐसा है कि उस चीज़ को छोड़ देंगे, दूसरे काम में लग जाएंगे और सफलता मिलते मिलते इनको रह जाती है इस कारण से। तो इस कारण से इनको थोड़ी बहुत प्रयास करने चाहिए। और इनकी कुंडली के अंदर में 2-3 दिक्कतें और हैं, जैसे कि ग्रहण दोष बना हुआ इनके लाभ स्थान में, तो कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति में क्या होता है कि मानसिक रूप से काफ़ी विचलित रहते हैं ये, यानी कि डबल माइंडेड काफ़ी रहते हैं। इसमें सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, थोड़ी सी भी अगर खराबी आ रही है, थोड़ी सी भी अगर दिक्कत पेश आ रही है, तो उनका हिम्मत जवाब दे देता है। इन सब चीज़ों के कारण इनको ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इनको उपाय के माध्यम से पहले इनका दिमागी स्टेबल को बढ़ाना पड़ेगा, दिमागी रूप से इनको सुदृढ़ करना पड़ेगा। यदि ये सुदृढ़ हो जाएंगे तो इनको सफलता अच्छी मिलेगी। इनको सबसे पहले क्या करना चाहिए कि 12 शनिवार और 12 मंगलवार हनुमान जी को चोला अवश्य चढ़ाना चाहिए। यदि 12 शनिवार 12 मंगलवार हनुमान जी को चोला चढ़ाते हैं तो उनके आत्मविश्वास में काफ़ी हद तक बढ़ोतरी होगी और इनको कार्यों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। साथ में इनको करना क्या चाहिए कि जो स्नान करने वाला जल इनका है, उस जल में थोड़ा सा दूध डाल के इनको लगातार 43 दिनों तक स्नान करना चाहिए। यदि ऐसा करते हैं तो इनकी मानसिक स्थिति और भी सुदृढ़ हो जाएगी। अभी आगे बरसात के दिन आ रहे हैं, कहीं ये घूमने फिरने के लिए जाते हैं तो इनको झरने के नीचे स्नान अवश्य करना चाहिए। झरने के नीचे स्नान करते हैं, यानी झरने में जो ऊपर से पानी गिरता है वाटरफॉल से, उसमें अगर सर को नीचे रख करके डायरेक्ट उसका स्नान यदि करते हैं तो केतु अपना दुष्प्रभाव बिल्कुल छोड़ देता है, क्योंकि चंद्रमा जल है और चंद्रमा सभी ग्रहों की माता माना गया है। उनका जल जब सीधे मस्तक पर गिरता है तो आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होती है और साथ में मानसिक रूप से आदमी काफ़ी सुदृढ़ होना शुरू हो जाता है। तो ये चीज़ें, ये उपाय इनको जब भी मौका मिल जाए अपने जीवन में अवश्य करना चाहिए। जब भी यदि आप कहीं ऐसी जगह पर घूमने फिरने के लिए गए हैं तो इन उपायों को करें, इसको करने से काफ़ी हद तक लाभ मिलेगी। इनको आलू के अंदर में साबुत सुरमा भर के 8 दिनों तक लगातार गाड़ना चाहिए। 4 आलू लेकर के साबुत सुरमा उसमें भरें और उसको ले जाकर के कहीं गाड़ें। ऐसा यदि शुक्रवार से शुक्रवार 8 दिनों तक करते हैं तो इनको बहुत हद तक अपने कार्यों में सफलता मिलने शुरू हो जाएगी। अभी दिसंबर तक का समय आपका बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अनुकूल है। इस समय आपको उच्च पद प्राप्त होने की बहुत ज़्यादा संभावना है, तो आप इस चीज़ का बिल्कुल लाभ उठाएं और कहीं ना कहीं आपको उच्च पद प्राप्त हो जाएगा।
व्यक्तिगत परामर्श हेतु आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों के माध्यम से गुरुजी से सीधा संपर्क कर अपनी समस्याओं से जुड़े समाधान गुरुजी से जान सकते हैं। गुरुजी, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इनका नाम है यश। इनका जन्मतिथि है 23 नवंबर 1994, रात्रि के 1:10 पर, स्थान है नासिक। इनका प्रश्न है कि पत्नी से ये बहुत परेशान है, इनका काम भी सेट नहीं हो पा रहा है और पत्नी के खर्च करने के कारण इनके ऊपर काफी कर्ज हो चुका है। ये उपाय जानना चाहते हैं।
जी, इनकी कुंडली जो बनती है वो सिंह लग्न की है और मिथुन राशि की है। सिंह लग्न मिथुन राशि यानी ऐसी स्थिति में लग्न से चंद्रमा जो लाभ स्थान में चला जाता है, लेकिन चंद्रमा लाभ स्थान में जाने के बाद लाभ तो बहुत कराता है, क्योंकि चंद्रमा बहुत चंचल ग्रह है, बहुत ही तेज चलने वाला ग्रह है, तो जितनी तेजी से धन आता है उतनी तेजी से निकाल देता है। साथ में चंद्रमा जो है इनका केंद्रुम दोष में है, तो केंद्रुम दोष होने की वजह से व्यक्ति को होता क्या है और ये लाभ स्थान में बन रहा है, तो ऐसी स्थिति में जब व्यक्ति के पास पैसे रहते हैं तो अच्छे खासे पैसे रहते हैं, जब नहीं रहेगा तो 2-4, 5 हज़ार, 10 हज़ार रुपये भी खर्च करने के लिए ऐसे लोगों को सोचना पड़ता है। स्थिति इतनी मतलब बदतर हो जाती है। ये अगर नौकरी करते हैं तो ये मान के चलिए कि 20 तारीख के बाद इनके पास अगर 2000 रुपये भी आप ढूंढेंगे तो इनके पास नहीं मिलेगा। कुंडली में इनके ऐसे योग बने हुए हैं। तो इनको चंद्रमा को सबसे पहले सुधारना चाहिए। अभी इनकी महादशा चल रही है बुध की, और बुध के अंदर में बुध की अंतर्दशा ही चल रही है इनको जनवरी 2025 तक। तो बुध इनका लाभ स्थान का और धन स्थान का स्वामी है, तो अच्छी स्थिति में तो है बुध, लेकिन उस चीज़ का पूरा पूरा इनको लाभ नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि बुध राहु के साथ बैठ करके जड़त्व दोष बना रहा है। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि राहु जो है मायावी रूप से सभी धन को व्यय करा देता है। तो इनको जो मिट्टी के गोली वाले उपाय मैं बताता हूँ, 100 मिट्टी की गोलियाँ बना करके किसी भी धर्म स्थल में रखने हैं, रोज एक किसी भी मंदिर में ले जा करके। यदि ऐसा करते हैं तो इनके जड़त्व दोष में कमी आएगी। इनको अभी के समय में क्या करना चाहिए कि शिवलिंग के ऊपर में पालक के रस से अभिषेक करना चाहिए। पालक के रस से यदि अभिषेक करते हैं तो धन का आवक बढ़ेगा और कहीं ना कहीं जो अपव्यय हो रहा है यानी कि फालतू के जो खर्चे हो रहे हैं उसमें काफ़ी हद तक कंट्रोल आएंगे और इनका उस चीज़ के कारण कर्ज कम होना शुरू हो जाएगा। इनको कर्ज को ख़त्म करने के लिए एक पुखराज रत्न अवश्य धारण करना चाहिए। यदि पुखराज रत्न धारण करते हैं तो आप देखेंगे इनके कर्जे धीरे धीरे खुद ब खुद समाप्त होने लगेंगे। इनकी कुंडली मिला जुला करके ठीक है, अब इनका जो काम धंधा जो आप बता रही हैं कि सेट नहीं हो पा रहा है, उसका भी बहुत बड़ा कारण है बुध का खराब होना। तो बुध जब खराब होता है तो किसी भी व्यापार में, किसी भी क्षेत्र में सफलता मिलने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। इनको अंडे का सेवन अभी फिलहाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अंडे का सेवन भी यदि ये करते हैं तो कहीं ना कहीं इनको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इनको एक उपाय और करना चाहिए जो कि इनके लिए काफ़ी कारगर रहेगा। इनको साबुत लाल मिर्ची लेनी है डंडी वाली। साबुत लाल मिर्ची 4 नग ले करके डंडी वाली, पीले कपड़े में उसको धीरे से बांधना है कि मिर्ची टूटे नहीं, और घर में किसी कील में उसको टांग देना है। 27 दिनों तक उसको रहने देना है और 27 दिन आकर के रोज़ उस जो पोटली है उसको थोड़ा हिला देना है। यदि ऐसा ये करते हैं तो कहीं ना कहीं कर्जे में इनके खुद ब खुद कमी आनी शुरू हो जाएगी और जो इनको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है वो खुद ब खुद धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। तो ये छोटे छोटे उपाय ये कर सकते हैं। यदि ये छोटे छोटे उपाय करते हैं तो उनको काफ़ी लाभ होगा। उनकी कुंडली ठीक ठाक है, आगे जाके समय भी इनका बहुत बढ़िया दिख रहा है, तो इनको सफलता मिलेगी, काम धंधा भी ठीक चलेगा, व्यापार भी अच्छा चलेगा। और ये छोटे छोटे उपाय को करके देखें, आपका अवश्य लाभ होगा।
जी गुरुजी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में आने के लिए और दर्शकों को अहम जानकारी देने के लिए। इसी के साथ ग्रह सितारे और हम में आज के लिए फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।